Yeah hi guys, this is Gautam. तो इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे हम अपने अब विंडोज़ अपडेट जो रहते हैं उनकी हम टाइमिंग कैसे चेंज कर सकते हैं बिना डब्ल्यू एस सर्वर के। और जैसे कि आपने कभी देखा है कि बहुत सारी मशीन्स के अंदर जो रहता है उनमें टाइम डिफरेंट रहता है। कभी कोई मशीन में कुछ टाइमिंग है, किसी मशीन में कुछ टाइमिंग है। तो वहाँ पे क्या होता है कि अगर वो सब चीज़ें अगर विंडोज़ अपडेट आपके वीक आवर्स में अपने वीक आवर्स के अंदर होते हैं तो थोड़ा सा प्रॉब्लम रहता है यूज़र के लिए भी और आपके लिए भी, करेक्ट? क्योंकि उससे हमारा जो बिजनेस आवर्स हैं वो वेस्ट होते हैं। तो उसके रिगार्डिंग हम क्या कर सकते हैं, उसके रिगार्डिंग हम Group Policy यूज़ कर सकते हैं जो हमें टाइम मतलब मैनेज करने के लिए टाइम देती है। जैसे कि हम सैटरडे में मॉर्निंग में लगा सकते हैं या फ्राइडे इवनिंग में हम शेड्यूल कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, या तो आप डोमेन के ऊपर ही लगा सकते हो, राइट, डोमेन के ऊपर ही वो रिफ्लेक्ट हो जाएगी, या फिर आप पर्टिकुलर डिपार्टमेंट की रिक्वायरमेंट के हिसाब से भी आप उसको लगा सकते हो। तो हम यहाँ पे नोएडा के ऊपर पॉलिसी लगाएंगे। मेरा यहाँ पे मकसद है आपको पॉलिसी सिखाना, वो आपको डिसाइड करना है कि किस ऑर्गेनाइजेशन के आप ऊपर लगाओगे। तो यहाँ पे हम शुरुआत करते हैं, create a GPO in this domain, और यहाँ पे नाम रखते हैं उसका विंडोज़ अपडेट मैनेजमेंट आप रख सकते हो, ओके, या फिर schedule Windows update time schedule आप लिख सकते हो, ठीक है। तो अभी मैं ओके करता हूँ, अपने को तो आपको दिखाना है बस, और राइट क्लिक करते हैं और यहाँ पे एडिट करते हैं, ठीक है। तो एडिट करने के लिए हमें यहाँ पे जाना है प्रीफरेंस के अंदर, सॉरी पॉलिसीज़ के अंदर, और एडमिनिस्ट्रेटिव टेम्पलेट्स के अंदर हमें जाना है, और फिर इसके बाद हम जाएंगे विंडोज़ कंपोनेंट्स के अंदर। फिर यहाँ पे हमें जाना है विंडोज़ अपडेट के अंदर, और विंडोज़ अपडेट को हम एक्सटेंड करेंगे और यहाँ पे हमें सर्च करना है कॉन्फ़िगर ऑटोमेटिक अपडेट, ओके। तो इसको हम यहाँ पे कॉन्फ़िगर ऑटोमेटिक अपडेट यहाँ पे इसको मॉडिफाई करेंगे और इसको हम यहाँ पे जैसे अनेबल करेंगे तो यहाँ पे टाइमिंग इसको दिखा देना चाहिए बिल्कुल। जैसे हमने अनेबल किया ये सब यहाँ पे चीज़ें आ गई। तो यहाँ पे आप देखिए ऑप्शन है आपके पास कि allow local admin to choose setting, allow download and schedule the install, allow download and notify the install, and allow notify the download and auto install. Okay, ये सब चीज़ें आप मॉडिफिकेशन कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे करते हैं शेड्यूल द इंस्टॉल. ओके, यहाँ पे इंस्टॉल ड्यूरिंग ऑटोमेटिक मेंटेनेंस ये भी आप कर सकते हैं, और यहाँ पे हम एवरी डे लिख सकते हैं, फ्राइडे, एवरी फ्राइडे, और शेड्यूल टाइम हम कर सकते हैं जैसे कि अगर नाइन टू सिक्स, मतलब depend on your office timing. अगर मैं यहाँ पे जनरल शिफ्ट की बात करूँ तो यहाँ पे हम फोर ओ क्लॉक भी डाल सकते हैं, वो बेटर रहेगा, या फिर आप फाइव ओ क्लॉक डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे फोर ओ क्लॉक ही एनफ है, दैट्स एनफ। और ये आप बस इसको आप अप्लाई कर सकते हो, इसके अलावा कुछ नहीं है। बाकी ये देखिए first week of every month, ये भी आप यहाँ पे शेड्यूल कर सकते हैं, राइट, कि एवरी वीक आपको चाहिए, फर्स्ट वीक ऑफ मंथ चाहिए, सेकंड वीक ऑफ, वो सब चीज़ें आप यहाँ पे डिफाइन कर सकते हैं ताकि आपके यूज़र भी अवेयर रहे कि फोर्थ वीक में अपडेट स्टार्ट होंगे लेकिन या फिर सेकंड वीक में स्टार्ट होंगे। वैसे तो बाय डिफ़ॉल्ट अगर आप रखें तो सेकंड वीक रख सकते हैं, क्योंकि as per the rule of Microsoft every second Tuesday of every month updates are released by the Microsoft. तो सेकंड वीक आप कर सकते हो क्योंकि ट्यूसडे यानी कि वेडनेसडे प्रॉब्ली इंडिया में अपडेट्स आ जाते हैं और फ्राइडे तक वो सारे मशीन में आपके डाउनलोड हो जाएंगे और फ्राइडे या सैटरडे में वो आप इंस्टॉल कर सकते हो। और फिर उसके बाद इंस्टॉल माइक्रोसॉफ्ट प्रोडक्ट भी आप कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है, वो भी आप शेड्यूल कर सकते हैं। तो अभी एवरी वीक ये बस पॉलिसी है जो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी है। जो भी आप यहाँ पे अपडेट करना चाहते हैं वो कर सकते हैं, और आप इसके बारे में कुछ पढ़ना चाहते हैं तो आप यहाँ से इसको पढ़ सकते हैं, करेक्ट। तो ये हमारी सेटिंग्स थी जो मैंने आपको बता दी है। तो और इसको हम जो है सेव कर देते हैं, ओके कर देंगे, अप्लाई और ओके, पॉलिसी हमारी अपडेट हो गई, ठीक है। ये एनेबल आ गया यहाँ पे और इसको हम कर देंगे क्लोज। और ये देखिए ये पॉलिसी हमारी अपडेट हो गई। अगर आपको ये पॉलिसी मुंबई के अंदर या फिर एचआर के अंदर भी चाहिए तो यहाँ पे हम क्या करना है, लिंक एग्जिस्टिंग पॉलिसी, और यहाँ पे हम जाएंगे विंडोज़ अपडेट मैनेजमेंट, ठीक है। ये इस तरीके से आप डबल क्लिक कर देंगे, सेलेक्ट करके ओके कर देंगे तो पॉलिसी वहाँ पे भी अप्लाई हो जाएगी, ठीक है। तो इस वीडियो में उम्मीद करता हूँ आपको मज़ा आया होगा कि थोड़ा सा मतलब ये बहुत अच्छा बेनिफिट है क्योंकि यूज़र परेशान हो जाते हैं भाई, अगर कुछ क्रिटिकल काम कर रहे हैं तो वहाँ पे वो फंस जाते हैं, तो जिसकी हेल्प से आप डोमेन के अंदर ये पॉलिसी आप लगा सकते हो और अपने टाइम अपना भी और यूज़र का टाइम भी आप जो है मैनेज कर सकते हो। तो इस वीडियो में इतना ही गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपका कोई सवाल जवाब कुछ भी आपको मेरे से पूछना है और प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको वीडियो कैसे लगी और आप इस सीरीज़ से कितना खुश हैं और आपने शेयर की या नहीं की, और प्लीज़ मुझे अपनी लोकेशन ज़रूर बताना कि आप किस लोकेशन से हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।